ओम श्यान्ति आज की तारिक है 25 नवेंबर 2020 प्रतह मुरली ओम श्यान्ति बापदादा मध्वन मीठे बच्चे ओंचते ओंच पद पाना है तो याद की यात्रा में मस्त रहो यही है रुहानी फांसी बुद्धी अपने घर में लटकी रहे प्रश्न जिनकी बुद्धी में ज्यान की धारणा नहीं होती है उनकी निशानी क्या होगी उत्तर वह चोटी-चोटी बातों में रंज, नाराज होते रहेंगे जिसकी बुद्धी में जितना ज्यान धारण होगा उतनी उसे खुशी रहेगी बुद्धी में अगर यह ज्यान रहे कि अभी दुनिया को नीचे जाना ही है इसमें नुकसान ही होना है तो कभी रंज नहीं होंगे सदा खुशी रहेगी ओम शान्ती मीठे मीठे रुहानी बच्चों प्रती रुहानी बाप बैट समझाते हैं बच्चे समझते हैं उँच ते उँच भगवान कहा जाता है आत्मा का बुद्धी योग घर की तरफ जाना चाहिए परन्तु ऐसा एक भी मनुष्य दुनिया में नहीं है जिसको यह बुद्धी में आता हो सन्यासी लोग भी ब्रह्म को घर नहीं समझते वह तो कहते हम ब्रह्म में लीन हो जाएंगे तो घर थोड़े ही हुआ घर में ठहरना होता है तुम बच्चों की बुद्धी वहां रहन चाहिए जैसे कोई फांसी पर चड़ता है ना तुम अब रुखानी फांसी पर चड़े हुए हो अंदर में हैं हमको उँचते उँच बापा कर उँचते उँच घर ले चलते हैं अब हमको घर जाना है उँचते उँच बाबा हमको फिर उँचते उँच पद प्राप्त करा रावण राज्य में सब नीच हैं. वह उंच यह नीच. उन्हों को उंच का पता ही नहीं है. उंच वालों को भी नीच का पता नहीं रहता. अभी तुम समझते हो उँच ते उँच एक भगवान को ही कहा चाता है बुद्धी उपर में चली जाती है वह है ही परमधाम में रहने वाला यहा कोई भी नहीं समझते हैं हम आत्माएं भी वहां की रहने वाली हैं यहां आते हैं सिर्फ पाट बजाने यहां कोई के ख्याल में नहीं रहता अपने ही धंदे धोरी में लगे रहते हैं अब बाब समझाते हैं उँच ते उँच तब बनेंगे जब याद की यात्रा में मस्त रहेंगे याद से ही उँच पद पाना है नौलेज जो तुमको सिखलाई जाती है वह भूलने की नहीं है छोटे बच्चे भी वर्णन करेंगे बाकी योग की बात को बच्चे नहीं समझेंगे बहुत बच्चे हैं जो याद की यात्रा पुरी रीती समझते नहीं है हम कितना उँचते उँच जाते हैं मूल वतन, सुक्षम वतन, स्थूल वतन पांच तत्तो यहां है सुक्षम वतन, मूल वतन में यहां नहीं होते यह नौलेज बाप ही देते हैं इसलिए उनको ग्यान का सागर कहा जाता है मनुश्य समझते हैं, बहुत शास्त्र आदी पढ़ना ही ग्यान है कितना पैसा कमाते हैं, शास्त्र पढ़ने वालों को कितना मान मिलता है परंतो अब तुम समझते हो, इसमें कोई उँचाई तो है नहीं उँचते उँचतो है ही एक भगवान उनके द्वारा हम उँचते उँच स्वर्ग में राज्य करने वाले बनते हैं स्वर्ग क्या है, नर्ग क्या है, चुरासी का चक्र कैसे फिरता है यह सिवाए तुम्हारे इस रिस्टी में कोई भी नहीं जानते है कह देते हैं यह सब कलपना है ऐसे के लिए समझना है, यह हमारे कुलका नहीं है दिल शिकस्त नहीं होना चाहिए समझा जाता है इनका पाट नहीं है तो कुछ भी समझ नहीं सकेंगे अभी तुम बच्चों का सिर बहुत उँच है जब तुम उच दुनिया में होंगे तो नीच दुनिया को नहीं जानेंगे नीच दुनिया वाले फिर उच दुनिया को नहीं जानते उनको कहा ही जाता है स्वर्ग विलायत वाले भल स्वर्ग में जाते नहीं है फिर भी नाम तो लेते हैं have in paradise था मुसल्मान लोग भी बहिश्ट कहते हैं परंतु यह उनको पता नहीं है कि वहां कैसे जाना होता है अभी तुमको कितनी समझ मिलती है ओंच ते ओंच बाप कितनी नौलिज देते है यह ड्रामा कैसा वंडरफुल बना हुआ है जो ड्रामा के राज को नहीं जानते वह कल्पना कह देते हैं तुम बच्चे जानते हो यह तो है ही पतित दुनिया इसलिए चिलाते हैं हे पतित पावन आकर हमको पावन बनाओ बाप कहते हैं हर पांच हजार वर्ष बाद हिस्ट्री रिपीट होती है पुरानी दुनिया सो नहीं बनती है इसलिए मुझे आना पड़ता है कल्प कल्प आगर तुम बच्चेों को उँचते उँच बनाता हूं पावन को उँच और पतित को नीच कहा जाता है यही दुनिया नहीं पावन थी अभी तो पतित है यह बाते तुम्हारे में भी नंबर वार है जो समझते हैं जिनकी बुद्धी में यह बाते रहती हैं वह सदा खुश रहते हैं बुद्धी में नहीं है तो कोई ने कुछ कहा कुछ नुकसान हुआ तो रंज हो जाते हैं बाबा कहते हैं अब इस नीच दुनिया का अंत आना है यहाँ है पुरानी दुनिया मनुश्य कितना नीच बन जाते हैं परंतु यहाँ कोई समझते थोड़े ही हैं कि हम नीच हैं भक्त लोग हमेशा सिर जुकाते हैं नीच के आगे सिर जुकाना थोड़े ही होता है पवित्र के आगे सिर जुकाना होता है सत्युग में कभी ऐसा नहीं होता भक्त लोग ही ऐसा करते हैं बाप तो ऐसा नहीं कहते सिर जुका कर चलो नहीं, यहां तो पढ़ाई है God Fatherly University में तुम पढ़ रहे हो तो कितना नशा रहना चाहिए ऐसे नहीं, सिर्फ University में नशा रहे घर में उतर जाए घर में नशा रहना चाहिए यहां तो तुम बच्चे जानते हो शिबाबा हमको पढ़ाते हैं यहां तो कहते हैं कि मैं थोड़ी ही ग्यान सागर हूं यह बाबा भी ग्यान का सागर नहीं है सागर से नदी निकलती है ना सागर तो एक है ब्रमपुत्रा सबसे बड़ी नदी है बहुत बड़े स्टीमर्ज आते हैं नदियां तो बाहर भी बहुत है पतित पावनी गंगा या सिर्फ यहां ही कहते हैं बाहर में कोई भी नदी को ऐसे नहीं कहेंगे पतित पावनी नदी है फिर तो गुरू की कोई दरकार नहीं नदियों में तलाव में कितना भटकते हैं कहां तो तलाव ऐसे गंदे होते हैं बात मत पूछो उसकी मिट्टी उठाकर रगड़ते रहते हैं अब बुद्धी में आया है यह सब नीचे उतरने के रास्ते हैं वो लोग कितना प्रेम से जाते हैं अब तुम समझते हो कि इस ग्यान से हमारी आंखे ही खुल गई तुम्हारी ग्यान की तीसरी आंख खुली है आत्मा को तीसरा नेत्र मिलता है इसलिए तरिकाल दर्शी कहते हैं तीनों कालों का ज्यान आत्मा में आता है आत्मा तो बिंदी है उसमें नेत्र कैसे होगा यह सब समझने की बाते हैं ज्यान के तीसरे नेत्र से तुम तरिकाल दर्शी तरिलो की नात बनते हो नास्तिक से आस्तिक बन जाते हो प्रचना के आदी मध्य अंत को जानने से तुमको वर्सा मिल रहा है यहाँ नौलेच है ना हिस्ट्री जोग्राफी भी है हिसाब किताब है ना अच्छा तीखा बच्चा हो तो हिसाब करे हम कितने जन्म लेते हैं इस हिसाब से और धरमवालों के कितने जन्म होंगे परंतु बाब कहते हैं इन सब बातों में जास्ती माथा मारने की दरकार नहीं है टाइम वेस्ट हो जाएगा यहां तो सब भूलना है यहां सुनाने की दरकार नहीं तुम तो रचता बाब की पहचान देते हो जिसको कोई जानते नहीं शिबाबा भारत में ही आते हैं जरूर क पुछ करके जाते हैं, तब तो ज्यंती मनाते हैं ना, गांधी अत्वा कोई साधु आदी होकर गए हैं, उन्हों के स्टेंप बनाते रहते हैं, फैमिली प्लैनिंग की स्टेंप बनाते हैं, अभी तुमको तो नश्या है, हम तो पांडव गवर्मेंट हैं, औल्माइटी तुम समझते हो कि विनाशकाले प्रीत बुद्धी हमारी ही है, बाप को हम बहुत याद करते हैं, बाप को याद करते करते प्रेम में आंसु आजाते हैं बाबा, आप हमें आधा कल्ब के लिए सब दुखों से दूर कर देते हो, और कोई गुरुवा मित्र संबंधियादी किसको भी याद करने की दरकार नहीं, एक बाप को ही याद करो, सवेरे का टाइम बहुत अच्छा है, बाबा, आपकी तो बड़ी कमाल है, हर पांच हजार वर्षबाद हमें आप जगाते हो, सभी मनुश्य मात्र कुम्ब करन की आसुरी नींद में सोय हुए हैं, अर्थात अज्ञान अंधेरे में हैं, अभी तुम समझते हो भारत का प्राचीन योग तो यहाँ है, बाकी जो भी इतने हट योगादी सिखलाते हैं, वहाँ सभी है एकसरसाइज, शरीर को तंद्रुस्त रखने के लिए, अभी तुम्हारी बुद्धी में सारा ज्यान है तो खुशी रहती है, यहाँ आते हो, समझते हो, बाबा रिफ्रेश करते हैं, कोई तो यहाँ रिफ्रेशों बाहर निकलते हैं, वहनशा खलास हो जाता है, नंबर वा पतित समझते थोड़े ही हैं, इसलिए पाप धोने जाते हैं, लेकिन शरीर को थोड़े ही पाप लगता है, बाब तो आकर तुम्हें पावन बनाते हैं, और कहते हैं मामी कम याद करो, तो तुम्हारे विकरम विनाश होंगे, यहाँ ग्यान अभी तुमको मिला है, भारत स् अभी नर्क है, तुम बच्चे तो अभी संगम पर हो, कोई विकार में गिरते हैं, तो फेल होते हैं, तो जैसे नर्क में जाकर गिर पड़ते हैं, पाँच मंजिल से गिर पड़ते हैं, फिर सो गुणा सजा खानी पड़ती हैं, तो बाब समझाते हैं कि भारत कितना उंच अब कितना नीच है, अब तुम कितना समझदार बनते हो, मनुश्य तो कितने बेसमझ हैं, बाबा तुमको यहां कितना नशा चड़ाते हैं, फिर बाहर निकलने से नशा कम हो जाता है, खुशी उड़ जाती है, स्टूडेंट कोई बड़ा इम्तिहान पास करते हैं, तो कभ कर पास होते हैं, फिर क्या क्या बन जाते हैं, अभी देखो दुनिया का क्या हाल है, तुमको ओंचते ओंच बापा कर पढ़ाते हैं, सो भी है निराकार, तुम आत्माएं भी निराकार हो, यहां पाट बजाने आई हो, यह ड्रामा का राजबा भी आकर समझाते हैं, इस रि बेहद का नाटक चाहिए ना ग्रिहस्त वैवहार में भी भल रहो प्रन्तु पवित्र बनो विलायत में ऐसे बहुत हैं जब बूड़े होते हैं तो फिर कमपेनियनशिप के लिए शादी करते हैं संभाले के लिए फिर विल करते हैं कुछ उनको कुछ चैरिटी को विकार की बात नहीं रहती है आशिक माशुक भी विकार के लिए फिदा नहीं होते हैं जिस्म का सिर्फ प्यार रहता है तुम हो रुहानी आशिक एक माशुक को याद करते हो सब आशिकों का एक माशुक है सभी एक को ही याद करते हैं वह कितना शोबनिक है आत्मा गोरी है ना वह है एवर गोरा तुम तो सामरे बन गए हो तुमको वह सामरे से गोरा बनाते हैं यह तुम जानते हो कि बाब हमें गोरा बनाते हैं यहां बहुत हैं जो पता नहीं किस-किस ख्यालात में बैठे रहते हैं स्कूल में ऐसे होता है बैठे-बैठे कहां बुद्धी बाइसकोप तरफ दोस्तों आदी तरफ चली जाती है सत्संग में भी ऐसे होता है यहां भी ऐसे है बुद्धी में नहीं बैठता तो नशाही नहीं चड़ता धारना ही नहीं होती जो औरों को कराएं बहुत बच्चियां आती हैं जिनकी दिल होती है सर्विस में कहां लग जाएं परन्तु छोटे-छोटे बच्चे हैं बाबा कहते हैं बच्चों को संभालने के लिए कोई माई को रख दो यहां तो बहुतों का कल्यान करेंगी होशियार हैं तो क्यों नहीं रुहानी सर्विस में लग जाएं पांच-छे बच्चों को संभालने के लिए कोई माई को रख दो इन माताओं की अब बारी है ना नशा बहुत रहना चाहिए आगे होगा पूरुष देखेंगे कि हमारी स्त्री ने तो सन्यासियों को भी जीत लिया है यहां माताओं लौकिक पारलौकिक का नाम बाला करके दिखाएंगी अच्छा मीठे मीठे सिकेल दे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुद मॉर्निंग और नमस्ते धारना के लिए मुख्यसार नमबर एक तुम्हें बुद्धी से सब कुछ भूलना है जिन बातों में टाइम वेस्ट होता है वह सुनने सुनाने की दरकार नहीं है बुद्धी योग एक बाप से लगा रहे कहां भी बुद्धी भटकनी नहीं चाहिए निराकार बाप हमें पढ़ा रहे हैं इस नशे में रहना है वर्दान बेहत की स्थीती में स्थित रह सेवा के लगाव से न्यारे और प्यारे विश्य सेवाधारी भव विश्य सेवाधारी अर्थात बेहत की स्थीती में स्थित रहने वाले ऐसे सेवाधारी सेवा करते हुए भी न्यारे और सदा बाप के प्यारे रहते हैं सेवा के लगाव में नहीं आते क्यूंकि सेवा का लगाव भी सोने की जजीर है यहां बंधन बेहद से हद में ले आता है इसलिए देह की समरीती से इशर्य संबंद से सेवा के साधनों के लगाव से न्यारे और बाप के प्यारे बनो तो वीश्व सेवाधारी का वर्दान प्राप्त हो जाएगा और सदा सफलता मिलती रहेगी श्लोगन व्यर्थ संकल्पों को एक सेकिड में स्टॉप करने की रहसल करो तो शक्तिशाली बन जाएंगे शुक्रिया बाबा शुक्रिया ओम शान्ति